आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
थाना कोतवाली कुचा साधुराम फुलट्टी में महिला और उसके तीन बच्चों की बेरहमी से की गई हत्या के मामले में फिलहाल पुलिस अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है। रेखा के नजदीकी संतोष को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। जांच पड़ताल में पता चला है कि नजदीकी के बैंक अकाउंट से ही रेखा से पैसों का ट्रांजैक्शन हुआ है।
थाना कोतवाली कुंचा साधुराम फुलट्टी में रेखा और उनके तीन बच्चों की धारदार हथियार से की गई हत्या के मामले में फिलहाल पुलिस अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है। शक के आधार पर रेखा के नजदीकी बुआ के बेटे संतोष को हिरासत में लेकर पुलिस पूछताछ कर रही है। बताया गया है कि संतोष का रेखा के घर आना जाना रहता था। इसके साथ ही मोबाइल पर भी आए दिन बात होती रहती थी। जाँच पड़ताल में यह भी पता चला है कि संतोष और रेखा के बैंक अकाउंट से सबसे ज्यादा पैसों का ट्रांजेक्शन हुआ है। संतोष हर महीने रेखा के अकाउंट में बीस हजार रूपए भेजता था। रेखा की खरीदी हुई एक्टिवा भी संतोष ले गया था। उसको लेकर दोनों के बीच विवाद चल रहा था। पुलिस हिरासत में लिए गए संतोष से पूछताछ कर असलियत जानने की कोशिश कर रही है। महिला और उसके दो बेटे और बेटी की बेरहमी से की गई हत्या ने आसपास के लोगों को झकझोर कर रख दिया है। चार हत्याओं का कातिल कौन है, इसका राज खोलने के लिए आला अफसरों ने कई टीमों को लगाया है। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।